नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं, जैसे कि अपने क्वार्टर थ्री रिजल्ट की सीरीज चलते है उसके अंदर आज ncc limited का क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आया था। रिजल्ट कैसा रहा, रिजल्ट के बारे में और क्या आउटकम निकल के आया, कैसे यहाँ से ट्रेडिंग सेशन रहने वाला, उन सब के बारे में बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। देखिए ncc के बारे में ज़्यादा एक्सप्लेन करने की जरूरत है नहीं। ncc के बारे में मैंने समय समय पर कॉल भी दिया, जब भी अपने टारगेट हिट हुए हैं। और ncc का बेसिकली कंस्ट्रक्शन कंपनी है, नागार्जुना का कंस्ट्रक्शन कंपनी, तो लिमिटेड कंपनी लिमिटेड, तो बेसिकली कंस्ट्रक्शन की साइड की कंपनी काम करती है। आज का क्वार्टर थ्री का रिजल्ट कैसा रहा उसके बारे में बात करते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं इसके क्वार्टर थ्री का रिजल्ट का ओवरव्यू करते हैं। देखिए मैं अभी भी आपको बता रहा हूँ कि ये मैं आपका डीप एनालाइज करके नहीं देता हूँ, यहाँ से मैं ओवरव्यू देता हूँ कि यहाँ से रिजल्ट कैसा रहा और यहाँ से ट्रेडिंग सेशन कैसे रहने वाला है। क्योंकि आप मेरे साथ जुड़े हैं तो मैं नहीं चाहता मेरे साथ जो भी लोग जुड़ रहे हैं उनका किसी भी तरह का कैपिटल लॉस हो। तो चलिए दोस्तों प्लीज़ शुरुआत करने से पहले प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो देखिए ncc limited, तो इसका क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आज ही आया है, देख सकते हैं आठ फरवरी को। ncc limited Nse Bse दोनों पर रजिस्टर्ड है और ये दो बज दो बज के बीस मिनट में इसका आउटकम निकल के आया था। आउटकम के बाद से कैसी तेजी रही, कैसी गिरावट रही, उसके बारे में बात करेंगे और रिजल्ट का ओवरव्यू करेंगे। देखिए इनकी इनकम्स करोड़ के अंदर, तो हम सीधा स्कैनर के साइड पे चलेंगे तो वहाँ से कंपेरिजन करेंगे तो इसका रिजल्ट कैसा रहा। तो ncc limited का आज का मार्केट कैप है चार हज़ार तीन सौ चौरानवे करोड़ रुपये का। स्टॉक पी चल रहा है बारह पॉइंट एट का, स्टॉक आर ओ सी इसका चल रहा है return of R O R O C E इसका चल रहा है इलेवन पॉइंट सिक्स परसेंट का। बुक वैल्यू इसकी एटी सिक्स पॉइंट सिक्स पैसे की है और रिटर्न ऑफ इक्विटी इसका है फाइव पॉइंट फिफ्टीन परसेंट का। डिविडेंड कंपनी ने अभी तक दिया है वन पॉइंट इलेवन परसेंट का और फेस वैल्यू इसका दो रुपये का है। देखिए कंपनी का ट्रेड कर रहा है stock zero point eighty three percent book value और company quarter quarter wise result अच्छे दे रही है। तो चलिए कंपैरिजन करते हैं। तो देखिए इस क्वार्टर में इनको सेल हुई है तीन हज़ार पंद्रह करोड़ रुपए की, एक्सपेंस इनका हुआ दो हज़ार सात सौ उनतालीस करोड़ रुपए का, ऑपरेशन प्रॉफिट आया इनको दो सौ छिहत्तर करोड़ रुपए का, नेट प्रॉफिट इनको आया छिहत्तर करोड़ रुपए का, ईपीएस आया इनका वन पॉइंट पच्चीस करोड़ रुपए, वन पॉइंट पच्चीस का, ठीक है ना। अब लास्ट क्वार्टर से कंपैरिजन करेंगे तो लास्ट क्वार्टर इनकी सेल थी दो हज़ार पाँच सौ इक्यासी करोड़, बढ़ के हुई तीन हज़ार पाँच, तीन हज़ार पंद्रह करोड़ रुपए की। एक्सपेंस था, अ, इनका ऑपरेशन प्रॉफिट आया था टू पॉइंट छियासठ, दो सौ छियासठ, वो बढ़ के हुआ दो सौ छिहत्तर। बट नेट प्रॉफिट देखेंगे आप तो कंपनी अपने कर्जे वर्जे कम किएंगे, इस वजह से नेट प्रॉफिट में गिरावट देखने को मिली है। तो नेट प्रॉफिट है इसको, इसको लास्ट क्वार्टर में था एक सौ चौदह करोड़, वो घट के हुआ छिहत्तर करोड़ और ईपीएस भी हमारा वन पॉइंट एटी सेवन से घट के हुआ one point twenty five. Last year से कंपेयर करेंगे लास्ट ईयर सेल थी दो सौ, दो हज़ार एक सौ सत्ताईस करोड़, बढ़ के हुई है तीन हज़ार पंद्रह करोड़ रुपए की।
और ऑपरेशन प्रॉफिट दो सौ छप्पन से बढ़ के हुआ है दो सौ छिहत्तर करोड़ और इनको नेट प्रॉफिट था इकहत्तर करोड़ बढ़ के हुआ छिहत्तर करोड़। पाँच पर पाँच पाँच परसेंट का डिफरेंशियल दिख रहा है हमें ऑपरेशन प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट है, बट सेल में अच्छा खासा इजाफा देखने को मिला आपको। मोटा मोटा आपको सेल के अंदर आप देखते हैं दो हज़ार एक सौ सत्ताईस करोड़ से बढ़ के तीन हज़ार पंद्रह, तो सेल में भी काफ़ी अच्छा इजाफा देखने को मिल रहा है आपको। मोटा मोटा नौ सौ करोड़ का इजाफा देखने को मिला सेल के अंदर ईयर ईयर वाई। और ईपीएस भी देखिए वन पॉइंट सत्रह से घट के बढ़ के वन पॉइंट पच्चीस, तो ईपीएस में बढ़त देखने को मिली है, यानी वही तीन चार परसेंट की ईपीएस के अंदर, तीन चार परसेंट नेट प्रॉफिट के अंदर, ऑपरेशन प्रॉफिट में बढ़त देखने को मिली है। बाकी सेल में काफ़ी अच्छा डिफरेंशियल देखने को मिला हमें क्वार्टर क्वार्टर वाई, और ये रे भाई ये पॉजिटिव साइन है। देखिए इसकी अर्निंग ऊपर नीचे हो सकती है, ये डिपेंड करता है, बट प्रॉफिट ऊपर नीचे हो सकता है, बट कंपनी कंसर्न से ग्रोथ करनी चाहिए क्योंकि इनके पास और भी प्रोजेक्ट अब मिलने वाले हैं, इनके पास और भी प्रोजेक्ट वर्किंग में चला। जब इसका क्वार्टर फोर का रिजल्ट आएगा तो अल्टीमेट इसका रिजल्ट आने वाला है। तो रिजल्ट ये तो देखिए, ये जो गिरावट हो रही है ना, इस गिरावट में तो सब बाय करना चाहिए क्योंकि अच्छा शेयर है और अच्छी तेजी दिखाएगा। रिजल्ट का इंपैक्ट इस पर ज़्यादा नहीं देखने को मिलेगा आपको शेयर के अंदर। तो चलिए इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न देखते हैं। दिसंबर क्वार्टर के अंदर प्रमोटर ने अपनी होल्डिंग सेम रखी है उन्नीस पॉइंट अड़सठ और एफ I ने अपनी होल्डिंग घटाई। देखेंगे लास्ट क्वार्टर में तेरह पॉइंट छब्बीस से घट के हुई है ग्यारह पॉइंट बासठ और डी I ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई, देखिए ग्यारह पॉइंट बावन से बढ़ के बारह पॉइंट चौदह करी है और पब्लिक की होल्डिंग छप्पन पॉइंट छप्पन है। तो देखिए सबसे एक, एक मैं आपको एक चीज़ बता रहा हूँ, देखिए ये कंपनी है एक लार्ज कैप कंपनी है, अच्छा खासा इनका काम है और बेसिकली कंपनी के रिजल्ट के अंदर अर्निंग्स मेन होता है, अर्निंग्स बढ़ के आई है, ये रही है क्वार्टर क्वार्टर भी अर्निंग्स का बढ़ के देखने को मिल रही है। आप देख सकते हैं मार्च 2019 के अंदर ये 3000 का रेशो टॉप करके गया था और दो साल बाद ये तेजी फिर से देखने को मिल रही है सेल्स के अंदर। और अभी इनके प्रोजेक्ट ऑन गोइंग चल रहे हैं और न्यू प्रोडक्ट्स इनको मिलेंगे क्योंकि कंस्ट्रक्शन को लेकर बजट के अंदर भी अनाउंसमेंट थी। तो देखिए कंपनी के अंदर ज़्यादा मूवमेंट नहीं मिलेगा शेयर के अंदर, क्योंकि कंपनी का लॉन्ग विजन के हिसाब से जो लोग इसमें ट्रेड करते हैं वो अलग विजन लेके चलता है, शॉर्ट टर्म का अलग रहता है इसमें और, अ, स्विंग ट्रेंड अलग रहता है इसके अंदर। तो मेरा मानना है जितना ही गिरे उतना मौका इसमें गिरावट में बाय करने का। बाकी इसमें गिरावट ज़्यादा नहीं होगी, थोड़ी बहुत गिरावट होगी, अभी थोड़ी देर में बताऊंगा कितनी गिरावट होगी चार्ट के अकॉर्डिंग। बाकी चलिए रिजल्ट तो अच्छा है, सेल में बड़ा देखने को मिली है, प्रॉफिट ऊपर नीचे थोड़ा बहुत चलता बट इतना ख़राब नहीं है, रिजल्ट अच्छा है। तो आप देखते हैं इसका आज के दिन ये कितना हुआ। आज के दिन पूरा ढाई परसेंट गिरावट के साथ ये बंद हुआ। आज ओपन होता चौहत्तर पे पंद्रह पैसे पे, हाई मारा पचहत्तर पे दस पैसे का, लो मारा इकहत्तर पे तीस पैसे का। फिफ्टी टू हाई है निन्यानवे पचासी पैसे का, फिफ्टी टू लो है छियासठ रुपये बीस पैसे का। पाँच दिन के अंदर इसने अभी तक हमारे को साढ़े पाँच परसेंट रिटर्न दिया माइनस में। वन मंथ के अंदर इसने अभी तक तीन परसेंट रिटर्न दिया माइनस में। सिक्स मंथ के अंदर पंद्रह परसेंट रिटर्न दिया माइनस में। ईयर टू डेट के अंदर इसने zero zero point seven percent return दिया माइनस में।
तो चलिए अब इसके अंदर और क्या मूवमेंट देखने को मिलेगा हमारे को। तो ये देखिए मैंने इसका डेली चार्ट ओपन करा था। डेली चार्ट पे एक लोअर टॉप बॉटम बना हुआ सिक्सटी एट सेवन सत्तर के आसपास। तो सिक्सटी एट सत्तर पे आके बाबर ये यहाँ से अप बाइंग देखने को मिली है। तो यहाँ पे एक सपोर्ट लगा हुआ सिक्सटी एट का लेवल तोड़ता था, इसमें ज़्यादा गिरावट देखने को मिलेगी। वो कितनी गिरावट देखने को मिलेगी, सिक्सटी एट का लेवल तोड़ता था, साठ रुपये के लेवल पे एक और एक और सपोर्ट लगा इसके अंदर। तो आपको क्या करना है, कल के दिन इसे गिरता है तो इसमें डेफिनेटली सिक्सटी एट का अगर लेवल टूटता है कल के दिन इसमें, ठीक है, तो इसमें साठ रुपये तक का लेवल आपको जल्दी देखने को मिलेंगे। अगर सिक्सटी लेवल के लेवल सिक्सटी एट के लेवल को होल्ड कर जाता तो फिर से इसमें इसमें तेज़ी देखने को आपको फिर से मिलेगी, क्योंकि एक सपोर्ट लगे लोअर टॉप बॉटम की, देख सकते हैं ये भी सिक्सटी सेवन से वापस हुआ था और यहाँ भी सिक्सटी सेवन का देख सकते हैं आप, सिक्सटी एट के बाद से फिर से तेज़ी दिखाई दी, यहाँ से सिक्सटी एट के बाद से सेवेंटी एट तक गया था। तो बाबर ये यही इसी लेवल को टच करके आ रहा है। और देखिए यहाँ पे जब ये सिक्सटी एट के लेवल को अगर नीचे डाउनफॉल जाता है तो इसमें फिर आपको साठ तक के लेवल जल्दी देखने को मिलेंगे। बट मेरा मानना है रिजल्ट का इम्पैक्ट इसमें ज़्यादा देखने को नहीं मिला, क्योंकि सेल में इजाफा देखने को मिला है हमारे को। बाकी कंपनी अच्छा, फंडामेंटल अच्छा, कंपनी के प्रोजेक्ट ऑन गोइंग चल रहे हैं अभी भी। तो नागार्जुना कंस्ट्रक्शन लिमिटेड एक कंपनी, एक ऐसी कंपनी है जो काफ़ी अच्छे, यानी कि आप इसे लॉन्ग टर्म के लिए सोचेंगे तो इसमें अच्छे रिटर्न आपको मिलेंगे और लॉन्ग टर्म के पर्पज से आप इसको होल्ड रखेंगे तो देखेंगे जब तक ये गवर्नमेंट रहेगी, जब तक इसमें कंस्ट्रक्शन का काम तेजी से चल रहा है, हाईवेज बन रही है, ये सब चीज़ें बन रहे हैं, तो इस कंपनी को न्यू न्यू हाइज देखने को मिलेंगे नागार्जुना के अंदर। तो मेरा मानना जितना गिरावट हो, अगर ये साठ अड़सठ रुपये भी जाता तो इसमें गिरावट में बाय करिए, जल्दी ही आपको अस्सी के लेवल में देखने को मिलेगा। नेक्स्ट मंथ अस्सी तक के लेवल आपको जल्दी दिखाएगा। रिजल्ट ख़राब नहीं, रिजल्ट मिले जुले हैं, ज़्यादा ख़राब नहीं है। अब सेल में बढ़त देखने को मिली है। अगर गिरता है तो अड़सठ के बाद से सपोर्ट राउंड फिर से अप ट्रेंड आता है तो उसमें और बाइंग करेंगे, जल्दी अस्सी के लेवल आपको जल्दी दिखाएगा। आई होप ये वीडियो आपकी यूजफुल है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.